हेलो गाइस वेल्कम बैक जैसे की मैंने बताया था आपको वे अन्दे सेक्ट बिल्डियंग और यूनिवरसिटी इस बिल्डियंग के एक पैस्पेसालिटी कि यह मैं बचल बहुत ज्यादा हो गे पहले 5 पॉरपुस थे तो 6th building यहां इसलिए बनाया गया क्योंकि बच्चे बहुत ज्यादा हो गया और बहुत ज्यादा departments यहां shift किया गया यह आते हैं थोड़ा मतलब पांच मिनिट युनिवसिटी के रस्ते से वहां से वो जो छे जो भी अभी नया जो भी किसे कह सकते जो भी advanced technologies सब कुछ यहां लाया गया है ताकि मतलब कि अभी का अभी के हिसाब से पच्चे पड़े इसी वज़े से यहां सारे advanced technologies लाया गया है हम एक बार अंदर जाके यहां देखेंगे यहां एक दिन का पूरा वीडियो बन जाएंगे क मतलब की एक पूरे दिन के वीडियो यहां है हमें permission मिले हैं जहां classes नहीं चल रहा है तो एक तो stimulation center के अंदर stimulation center के अंदर दो stimulation मतलब दो floor में stimulation center है पूरा तो एक first floor में हम जा रहे हैं यहां traumatology department है और gynecology department है और हमेली तो यह दो है और हम दिखाएंगे अभी आपको क्या-क्या है यहां और यह stimulation center की uses तो मैंने पहले भी बता चुका है कि मतलब की बच्चे जब एक पेशन को देखने स पहले वो क्या-क्या सीखना चाहिए वो सब यहां सिखा रहा है जैसे कि nursing से लेके एक ट्रॉमा पेशन ट्रॉमा पेशन तो हमें हर बेर में मिलते जैसे कि हर ट्रॉमा पेशन डालग अलग होते तो उन्हें कैसे हैंडल करना है जो भी आम्पुलेंस में जाते जैसे कि emergency medicine में हैं वो लोग पेशन को कैसे shift करना है यह सब हम दिखाएंगे अभी आपको आप एक पर देख लिजेगा तो आपको ज्यादा idea मिल जाएगा यह जो डमी-डमी कहते जाते हैं वो किसलिए है क्यों है यह आपको हम आज दिखाएंगे कि यह डमी नहीं है यह मैनिकन होते है और यह मैनिकन मतलग आपको दिखाएंगे मैनिकन ऐसा है कि मतलग सारा का सारा फांक्षेंस होते हैं इसमें जह जो इंसानका हो अभी हम दिखाएंगे पहले हम Traumatology department देपार्टमेंगे Members तो जो भी बर्न पेशेंस ओ, फ्रैक्ट्र पेशेंस ओ, उन तरीकों के मैनिसों को जिकर मसलब ट्राइब करने के लिए है, जैसे कि कोई भी प्रॉमेटोरजी पेशेंट आ गया, हमारे पास लिए आप लिए पेशेंट आ गया, तो इन डॉक्टर क्या करना है, वो पहले यहा मतलब के लिए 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 लेटा होई तो आपका यहाँ सिखाता है, तो आपका यह शत्राथ होगा की मतलब की क्वेश्टर कहा है, यहां स्ट्राइब यह इदेख हो पड़ाए, नियां स्ट्रीक्टर में लिए यह कि उतलब के लेकर घेंटा खरिवारी इचर्टः कि इस तेटर में केसे इठाना होता है यह सब है और यहां देख लोगा है इस प्रोवाइब रहे हैं यहां बच्चे केसे मतलब एक हर एक चीज बच्चे यहां इन से सिखे उसके बाद बच्चे कहीं भी अप्लाइ करने के लिए कोई डर ने रहेंगे बलकि हम एक होस्पिटल मे पहली बार डॉक्टर एक पेशिंट को इसे दिख रहा है तो उसने जो पड़ा होगा वो कहां अप्लाइ किया है कहीं अप्लाइने कि होगा दूसरे करते हुए देखना होता है जब हम यहां से पढ़के जाएंगे तो दूसरे जब कर भी रहे तो हम मदद भी कर सकते हैं और और हमारे लिए बहुत सही है बलकि मैंने कहा भी आप से कि मतलब कि फर्स्ट इथर्ड इयर में में यूस होता है यह देखो यह अभी फ्रैक्चर जिसका भी हाथ या कुछ फ्रैक्चर होगा तो उसमें सपोर्ट करने के लिए जो लगा जाता है और सारे के सारे चीजे हैं ट्रामा डिपार्टमेंट में जो भी केसरे अर्श के लिए है सब कुछ यह बच्चों के लिए यह जो सीपी आर लगर देने के लिए रखते हैं और अब यहां मैं आपको क्या बताओं यहां इस लाइक मावलस और आपको एक शक होगा कि मतलब कि गाइनकोलजी और ऑफिक डिपार्टमेंट में क्या काम है जो भी म्डिवियस डॉक्टर से उनके लिए बहुत बॉठन है यहां पढ़के ही आते है जासे पढ़के ही आते है और यह देखूए आप एक बच्चा है और यह पूरा मतलब पूरा रोबोटिक सिस्टम से पूरा वर्ट करते हैं किसे की इसके मतलब यह बच्छा मतलब पुछ भी हो यहां computerized system है सारे के सारे functions होते हैं इसमें CPR दे सकते हैं और मतलब injection तक दे सकते हैं यहां देखो देखाल इस्चेशन दे सकते हैं और हात में सकते हैं और प्रॉस भी मिल जाते हैंila fast fully fully automated robot system है और लए बच्छे का क्या है ओ यहां computer says करते हैं और बाद में बच्चों कोदे देते खि caffeine कि बच्छों को बोलते हैं कि इसको अक है सि्टवेशन है संवाध्य करना है तो इनको राझ चन डे सकते हैं सी प्यायर दे सकते हैं बनके साल इति है आफ इवरिटेंग आइक ए इसे से चुल चि OK कि मतलब जब लाइफ पहले बार कोई डॉक्टर ऐसे सितूइशन देखे तो वो क्या करना वो यहां शिखाते हैं, कभी-कभी हमारे फॉस्पिटल में मरीज बहुत कम आते हैं सो में एक यह जो आते हैं वो cases भी यहां सिखाते हैं ताकि समच जाएं कि case से handle करना है यह बहुत important होते हैं और यह भी वही system है लेकिन यहां की speciality यह है कि वो premature baby है और यह mature baby है mature baby जब आते हैं तो क्या करना है यह सब यहां अलग से बता रहे हैं और यहां और भी और भी Anadvice और सब कुछ बता रहा है कि एक भच्छे का मतलब एक बच्छे का delivery के time में क्या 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 कोई क्वाइं सी position में होते हैं यह इसलिए बता रहा है कि मतलब हम समझ जाएं कि बच्चे कई से लेट रहे पेट में और मतलब किस पोसिशन में हैं यह सब हमें समझना चाहिए ऐसा डॉक्टर जीसलोलाई कि से लेट आउक्ष देख सकते हो मतलब कि अब देख सकते हो यह सास ले रहे है मतलब फुल्ली ओटोमेटिक है और यहां र에 बीचे कि और सारे काडियोग्राम के और पार्ण। हाड रेज, सब कुछ यहां दिया हुआ है, और यहां टीचर, इस सेड में टीचर आके सेड करते ही, मतलब कि इसको कीसी तरह की की डेलिवरी होने वाली है, तो कि इसके हाड़ बेर काम हो गया, ना तो यह डेलिवरी के बाद मा मर गया, इससे सिट्वेशन क्रिएट करके दे देते ताकि बच्चे ज्यादा कि इफ्यूशन हो जाएं उनके काम में, तकि बच्चे ज्यादा समयच जाएं कि क्या से करना होता है, क्या है यहां एक अचानल सिटुएशन आ गया थो इसकी एक और बात बताता हूं, पेट के अंदर, जो मतलब बच्चे हैं, उनके भी सार किया उन्होंने बंद करके रखते हैं इसा है तो फुली ओटमेटर है इवन हमें इनके पल्स भी मिलते हैं सब फुली क्या बताएं के से रहा सकता तो भी सीलिए रखाएंगी मतलब क्युंके हाटवीड चकर है हाटवीड प्रॉपर है या नहीं सब चकर सकते हैं यहां चाहे तो इन्हें काडिया करस्ट भी करा सकते हैं फ्रिक्निंसी के टाइम पर हेलो तो उतना कर दो तो